अगर आप अपने कीचन के लिए एक best chimney purchase करना चाहते हैं और आपको कोई आइडिया नहीं है कि आपको किस टाइप की चिमनी अपने लिए पर्चेस करना चाहिए צिमनी के अंदर कुण कुल से फीचर होना चाहिए वो मार्केट में कितने टाइप की चिमनी फिलाल अवेलेबल है दोस्तों आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको टॉप फाइब बैस्ट चिमनी इन इंडिये टुथ होसन टोइंटी दरीके बारे में बताऊंगा साथ ही आपको बताऊंगा कुछ जरूरी इंपोर्टन बात हैं चोकि चिमनी लेने से बेले आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जानना जरूरी है सबसे पहले जानते हैं कि कितने टाइप की किचन चिमनी होती है foreign में तीन टाइप के kitchen chimney use होती है wall-bounded kitchen chimney, corner kitchen chimney और island kitchen chimney लेकित इंडिया में दो टाइप की kitchen chimney use होती है buffalo filter chimney और filterless chimney लेकिन इन दोनों में से आपको किसे purchase करना चाहिए ये depend करता है इन दो ही kitchen chimney के बारे में जानने के बाद में buffalo filter chimney में दोस्तों filter कुछ इस तरीके से use होते है जो कि अभी आपको वीडियो की screen पर दिख रहे है दोस्तों इन filter को आपको 3-4 हपतों में एक बार साफ करना होता है क्योंकि जो भी आप cooking करते हैं तो जो oil होता है वो filter के उपर जाकर जमा हो जाता है और अगर आप उन्हें regularly 3-4 हपतों में साफ नहीं करता है तो आग लगने का खत्रा बढ़ जाता है और साथ ही दोस्तों जो भी chimney का suction power होता है वो reduce होता है और इन टाइप की chimney में दोस्तों जो motor होती है वो बहार open लगी होती है और उसके उपर भी काफी impact आता है वही filterless chimney में आपको auto clean function मिलता है एक single button को press करके आप easy cleaning कर सकता है और इस type की chimney पे दोस्तों जो भी oil होता है वो oil collector tray में जाकर जमा हो जाता है और oil collector tray को आप easily remove करके उस oil को साफ कर सकता है वही दोस्तों इस type की chimney के अंदर जो भी motor होती है वो भी silt होती है और उसके उपर कोई भी impact नहीं होता है अब इन दोनों की type की chimney में से आपको किस type की chimney को अपने लिए purchase करना चाहिए अगर आप high maintenance कर सकते हैं और filter time to time change कर सकते हैं और आप deep oil frying cooking करते हैं तो फिर इसे में बफेले filter वाली chimney आपके लिए best choice बन जाती है वहीं दोस्तों अगर आप easy to maintain वाली chimney अपने लिए purchase करना चाहिए जिसमें automatic cleaning का feature आपको देखने को मिले है तो दोस्तों इसे में आपके लिए filterless chimney best option रहती है अब बात करता है अगले important points कि वो हैं दोस्तों चिमनी की size कि आपको कितने size के चिमनी अपने लिए purchase करना चाहिए अगर आप अपने घर पर 2-3 burner का gas stove यूज करते हैं तो इससे आपके लिए 60 cm के चिमनी best option मन जाती है वहीं इससे ज्यादा अगर आप gas stove burner यूज करते हैं और AC में दोस्तों आपकी best चिमनी भी आपके लिए बहुत ही irritating हो जाती है तो आपको वहीं चिमनी अपने लिए purchase करना चाहिए जिसका noise level आपको 60 decibel से कम देखने को मिले अब बात करते हैं suction power की तो दोस्तों suction power depend करता है क्यूबिक मीटर पर आवर पर और kitchen चिमनी इस market में आपको 500 क्यूबिक मीटर पर आवर से लेकर 1500 क्यूबिक मीटर पर आवर तक देखने को मिल जाती है लेकिन Indian family के इसाब से कम से कम 1000 क्यूबिक मीटर पर आवर की kitchen चिमनी हमें जरूर परतिस करना चाहिए लेकिन अगर आपका kitchen बड़ा है तो आपकी लिए फिर एसे में 1200 क्यूबिक मीटर पर आवर की kitchen चिमनी सबसे best choice होती है अब बात करते हैं सबसे आखरी point के बारे में वो यह है कि दोस्तों जब कभी भी आप कोई भी kitchen चिमनी परतिस करें तो उसकी warranty जरूर चेक करें क्योंकि यह काफर important होता है इसके अलावा आपको इस brand की after sale services भी चेक करना है कि service center आपके सबसे nearest उस brand का है या नहीं है क्योंकि after sale services में service center ही सब कुछ होता है साथ में दोस्तों आपको installation charges जो है वो average 2000 उपे तक 8 करके चलना ही चाहिए क्योंकि वो आपको लगते ही है इस चिमनी में आपको 60 cm और 90 cm दोनों ही option देखने को मिलेंगे वह इस action power आपको 1050 m3 per hour का मिलेगा और noise levels आपको 58 decibels के मिलेंगे डिजाइन की बात करें तो आपको curve to glass design इस चिमनी की देखने को मल जाती है और इस चिमनी में आपको LED lights मिलेगी साथ में ही आपको motion sensor मिलेगा वो भी touch panel के साथ में warranty की बात करें तो Glenn की ओर से आपको 5 साल की overall motor पर warranty मिलती है वही price की बात करें तो 60 cm के चिमनी को फिलाल आप पर्चिस कर सकता है 11,290 रुपे में वहीं आप 90 cm के kitchen चिमनी को फिलाल पर्चिस कर सकता है इस चिमनी में आपको 60 cm और 90 cm दोनों ही option देखने को मिलेंगे वही suction power आपको 1100 cubic meter per hour का मिलेगा और noise level वर्लपूल की इस चिमनी में आपको 58 decibels के देखने को मिलेंगे वर्लपूल की इस चिमनी के जो design है वो आपको curved glass design मिलेगी वहीं आपको LED lens मिलेंगे इस साथ में आपको motion sensor का feature मिलेगा वो भी touch control panel के साथ में warranty की बात करें तो एक साल की overall product पर warranty मिलती है वहीं पर आपको 10 साल की motor पर warranty मिलेगी और price की बात करें तो आप 60 मिंटर की चिमनी को फिलाल पर्चिस कर सकता है नमबर 3 पर है हिंद वेर की filterless chimney इस chimney में आपको 60 cm, 75 cm और 90 cm के 3 option मिलेंगे वहीं आपको suction power 1200 cubic meter per hour का मिलेगा और noise level इन chimneys में आपको 60 decibels के मिलेंगे वहीं बात करें features के तो दोस्तों आपको efficient LED lights के यहाँ पर लैंप देखने को मिल जाता है वहीं आपको जो है वो touch control panel भी मिलता है और इसकी जो design है वो भी आपको काफी unique मिलती है हिंद वेर की ओर से बात करें warranty की तो एक साल की euro product पर warranty मिलेगी 10 साल की motor पर और price की बात करें तो दोस्तों 60 cm की chimney को फिलाल आप purchase कर सकते हैं 13,490 रुपे में लेटेस प्राइस और फिचर के लिए आप best filing को ज़रू चेक करें टॉप फाइब बैस्ट केचन चिमने एन इंडे टू टॉज़न टूज़न टूज़न नमबर टू पर है एलिका filterless चिमनी इस चिमनी में आपको 60 cm और 90 cm के दोनों option मिलेंगे वही आपको 1200 cubic meter per hour का suction power मिलेगा और noise level आपको 58 decibels के मिलेंगे दोस्तों अच्छी बात है कि एलिका की इस चिमनी की जो design है वो आपको striking design देखने को मलती है जिससे किसका जुलूख है वो आपको काफी premium और attractive देखने को मिलेगा वही features में आपको L&D lights देखने को मिल जाती है साथ में आपको touch control panel मिलेगा वो भी smart motion sensor के feature के साथ में warranty की बात करें तो 2 साल की over product पर warranty मिलेगी 15 साल की motor पर और price की गर हम बात करें तो फिलाल आप 60 cm की चिमनी को purchase कर सकते हैं 12,990 रुपे में वही 90 cm की चिमनी को फिलाल आप purchase कर सकते हैं 13,850 रुपे में दोनों की product की link आपको मिल जाएगे description box में Top 5 best kitchen चिमनी एनी डियाटो था और 2023 में नमबर 1 पर है फैबर की 90 cm filter-less kitchen चिमनी इस चिमनी में आपको 1250 cubic meter per hour का suction power मिलता है वहीं आपको 59 decibels के यहाँ पर noise levels देखने को मिलता है इस kitchen चिमनी की जो design है वह आपको italian देखने को मिलता है जिससे किसका looks आपको काफ़ी attractive और premium मिलता है इस चिमनी में आपको LED lightning मिलेगी साथ में आपको जो है वो auto claim का alarm का feature भी देखने को मिल जाता है जिसके लावा touch and gesture control का feature भी आपको मिलता है वही warranty की बात करें तो फैबरी की ओर से 2 साल की world product पर warranty मिलती है और 12 साल की मोटर पर और इस चिमनी को फिलाल आप purchase कर सकता है 15,900 उपे में जिसकी best buying link मिलेगी आपको description box में दोस्तों बहुत ही मैना तो research करके आपके लिए एक video बनाता है ताकि आपको मदद हो एक best product को अपने लिए choose करने के लिए अगर आप अपने लिए कोई भी product online purchase करना चाहता है तो हमारे द्वारा दी गई affiliate link से ही purchase करें क्योंकि आपको महाँ पर bank के credit card और debit card के offers मिलेंगे और अगर आप हमारी affiliate link से अगर purchase करता है तो आपकी product की price तो हुए रहेगी लेकिन आप indirectly हमारे channel के काफी financially help कर देंगे अगर आप हमें support करना चाहता है तो हमारे द्वारा दी गई affiliate link से ही purchase करें तो दोस्तों ये रही complete detail stop for best kitchen chimney in India to 2023 के बारे में दोस्तों इन सभी brand के chimney वे से कोई भी brand के chimney आप अपनी requirement और budget के साब से purchase कर सकता है लेकिन before buying दोस्तों आपको ये दियान रखना है कि इनकी service center के बारे में जरूर पता कर लेना है कि जो भी आप chimney purchase कर रहे है उस brand की service center network ability आपके area में available है या नहीं है क्योंकि after sales services में दोस्तों सब कुछ service center ही होता है उन में दोस्तों ये detail video आपके लिए जरू helpful रहा होगा अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो please इस video को ज़्यादे सादा like कीजिए और अपने family friends member के साथ इस video को ज़रू शेर कीजिए और अगर आपके कोई सवाल है तो please comment कीजिए मैं आपके सवालों कर reply आपको ज़रूर दूँगा दोस्तों आज की video में इतना ही मिलता है बहुँ चल देक new video में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातराम